Hello guys, welcome back to the YouTube channel Android NC MI9 का successor, MI10 का leak सामने निकल के आचुका है दोस्तो MI10 का image leaked हो चुका है जिससे हमें इसके design के बारे में पता चला है साथ ही इसके कुछ specification भी leaked हो चुके है तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे MI10 के design, specification और इसके price के बारे में तो सबसे पहले बात करें इसके design के बारे में दोस्तो तो rear side में आपको quad rear camera setup मिलेगा और उसके just side में आपको dual LED flash देखनी को मिल जाएगा phone के bottom side में आपको MI का branding देखनी को मिल जाता है अब बात करें इसके front side के बारे में दोस्तो जहाँ पे आपको 90Hz refresh rate वाला display देखनी को मिल जाएगा साथी टॉप राइट साइड कॉर्णर में आपको dual punch और launch दिया गया है जहाँ पे dual front facing camera का setup होगा जिस तरह से आपको MI Note 10 में देखनी को मिला है अब बात करें इसके hardware के बाद दोस्तों तो MI 10 में आपको snapdragon 865 वाला chipset देखनी को मिलेगा और यह पहला smartphone होगा जहाँ पे आपको snapdragon 865 वाला chipset देखनी को मिलने वाला है क्योंकि Samsung भी अपने smartphone पे काम कर रहा है Samsung Galaxy S11 जहाँ पे आपको snapdragon 865 वाला chipset देखनी को मिल सकता है देखते हैं कि कौन सा brand होगा जो पहला smartphone snapdragon 865 के साथ लाँच करेगा और आप मुझे comment करके बताइएगा कि इन दोनों में से कौन सा brand होगा जो अपना phone snapdragon 865 के साथ पहले लाँच करेगा अब बात करें इसके RAM और ओम वेर्ण के बारें दोस्तों यहाँ पे आपको 6GB RAM, 8GB RAM और 2LGB तक का RAM वेर्ण देखनी को मिलेगा साथ ही यहाँ पे आपको 128GB, 256GB और 500 2LGB तक का इंटरेश्चर देखनी को मिल जाएगा और MI10 जो यह एक 5G connectivity के साथ आने वाला है अब बात करें से Smartphone के Camera के बारें दोस्तों, तो पीछे के दरब से आपको Quadrar Camera का setup देखनी को मिलेगा जो इसका Main Camera होगा, वो आपको 108MP का देखनी को मिलेगा जो इसका Second Camera वो आपको 48MP है, जो इसका Third Camera हो आपको 12MP है और जो इसका Fourth Camera हो आपको 8MP है यहाँ पे MI10 में आपको काफी अच्छा camera setup देखने को मिलेगा जिससे आप काफी अच्छे photography कर पाओगे अब बात करेज के front camera के बाएं दोस्तों तो front में आपको dual front facing camera देखने को मिलेगा जो कि आपको 20 megapixel प्लस 2 megapixel के साथ आएगा अब बात करेज के fingerprint sensor के बाएं दोस्तों तो fingerprint sensor जी है वो आपको in display में ही देखने को मिल जाएगा MI10 में अब बात करेज के battery के बाएं दोस्तों तो यहाँ पे MI10 में आपको 4500 mAh का battery देखने को मिलेगा साथ ही आपको 66W का fast charging का support देखने को मिल जाएगा और 44W का आपको wireless charging का support देखने को मिल जाएगा अब बात करेज के price के बाएं दोस्तों तो MI10 का base variant का price है वो 40,000 है तो overall performance जो होगा MI10 का वो काफी अचा होगा क्योंकि जो processor है और जो camera है वो काफी अचा होने वाला है MI10 में देखते हैं फिलाल कि यह कब तक smartphone launch होता है अभी तक इसका launch rate confirm नहीं हुआ है दोस्तों तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही आशागरतों आप लोग को यह वीडियो पसंदा होगा अगर वीडियो पसंदाता है दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को like कर दिजिएगा शेयर कर दिजिएगा और चैनल को subscribe कर लिजिएगा अगर आपका कोई वी सवाल यह सुझा हो तो प्लीज आप मुझे comment करके बता सकते हैं फिर में मिलता है एक new और एक exciting वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिंद वंदे मात्रम Thank you for watching this video